नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। करीब एक साल बाद आपसे मुलाकात हो रही है, माफ़ी चाहता हूँ, काफ़ी लंबा समय हो चुका है। आज का जो वीडियो है इस टॉपिक पे तफसील से काफ़ी बार बात बच्चों से बात हुई है। तो आज सोचा कि इस टॉपिक पे एक वीडियो बना देते हैं। graduation स्नातक की डिग्री जो होती है drawing and painting से, वो भारत में दो तरह से मिलती है। एक होता है BA, जिसमें हम drawing and painting as a subject पढ़ते हैं, और होता है B.F.A, कहीं कहीं पे BVA भी होता है। तो हम आज इस टॉपिक पे चर्चा करेंगे भाई इसमें डिफरेंसेस क्या होते हैं और इसके बाद में career ऑप्शन क्या हो सकता है और और भी कई चार चीज़ें। तो चलते हैं। B.A. Painting, जिसको हम बैचलर ऑफ आर्ट्स एक कैटेगरी है जिसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, आप अलग-अलग सब्जेक्ट्स चूज़ कर सकते हैं और आपको डिग्री BA की मिलेगी। इसमें drawing and painting भी एक सब्जेक्ट होता है। इसके अलावा आप, क्योंकि अभी तक जो NEP से पहले का था हिसाब किताब, उसमें तीन सब्जेक्ट हम चूज़ करते थे। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने drawing and painting ले ली, फिर हमने हिंदी ले ली या अंग्रेजी ले ली, और थर्ड ईयर में हम एक सब्जेक्ट छोड़ देते थे। न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 है, इसमें क्या है कि हम जो तीन सब्जेक्ट चूज़ करेंगे वो हमारे पूरे तीनों साल रहेंगे, यानी स्नातक के तीनों साल आप तीन सब्जेक्ट पढ़ेंगे। तो अगर आपको drawing and painting से करना है BA, तो फिर आपको BA drawing and painting के साथ में दो सब्जेक्ट और भी पढ़ने हैं। एक माइनर सब्जेक्ट होता है तो उसकी बात हम यहाँ पे नहीं कर रहे हैं, वो एक साल के बाद छूट जाता है। तो ये है, तो तीन साल पढ़ना है, drawing and painting तो पढ़नी ही पढ़नी है, और उसके साथ में दो सब्जेक्ट कोई और भी पढ़ने हैं। ये हो गया BA drawing and painting. अब इसके ही समकक्ष इक्विवेलेंट एक दूसरा कोर्स हिंदुस्तान में होता है, उसको हम बोलते हैं B.F.A. ये जो B.F.A है ये बेसिकली आपके जो आर्ट्स कॉलेजेस हैं वहाँ पे शुरू हुआ था। अभी भी मेजर जो आर्ट्स कॉलेजेस हैं वो आपको B.F.A की ही डिग्री देते हैं। मैं लखनऊ कॉलेज ऑफ आर्ट्स से पढ़ा हूँ, तो लखनऊ कॉलेज ऑफ आर्ट्स में भी काफ़ी लंबे समय तक B.F.A की डिग्री दी गई है। और जिस साल मैंने एडमिशन लिया था उस साल में इस डिग्री का नाम बदल के BVA कर दिया गया था, बैचलर ऑफ Visual आर्ट। और BVA और B.F.A में आ, मेरा जो व्यक्तिगत अनुभव है कुछ खास डिफरेंसेस मुझे दिखे नहीं हैं, सिर्फ नाम बदल दिया गया है। और B.F.A का जो कैटेगराइजेशन था वो एक जनरल कोर्स में था, और उसमें हल्का सा कुछ फेरबदल करके सिलेबस में ऊपर नीचे करके इन्होंने BVA कर दिया और इसको उन्होंने प्रोफेशनल कैटेगरी में डाल दिया। सिर्फ इतना अंतर है। आप अगर एडमिशन लेंगे तो B.F.A और BVA में कुछ ऐसा खास अंतर नहीं है कि आप कुछ एक्स्ट्रा सीख जाएंगे, सेम ही सीखेंगे।
जो बेसिक डिफरेंस है B ए painting और B.F.A के कोर्सेज़ में, वो ये है कि अगर आप B.F.A में एडमिशन लेंगे तो आपका कोर्स तीन साल की बजाय चार साल का हो जाएगा और इसमें चारों साल आपको सिर्फ और सिर्फ drawing and painting ही पढ़नी है और हर साल करीब छः से आठ सब्जेक्ट होंगे और वो आपको पढ़ना होगा। दूसरी बात है कि B.F.A है, जो B.F.A है, इसको हम बैचलर ऑफ fine arts बोलते हैं। fine arts में आपको पता है पांच कलाएं आती हैं, हाँ, चित्रकला, मूर्तिकला, स्थापत्य कला और फिर साहित्य और आपका जो म्यूज़िक है वो भी इसके अंदर आता है। इसमें जो दो कलाएं हैं, चित्रकला और मूर्तिकला, इन दोनों से ही आपको B.F.A की डिग्री मिलती है। यानी कि B.F.A in drawing and painting हो जाएगा या painting हो जाएगा, और B.F.A के अंदर आपको स्कल्पचर की भी डिग्री मिल जाएगी। आर्किटेक्चर के लिए आपको बी आर्क करना पड़ेगा, बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर, वो एक अलग कोर्स है। तो हम यहाँ पे बात B.A painting और B.F.A की कर रहे हैं। तो अगर कंपैरिजन किया जाए तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक कोर्स आप पढ़ रहे हो तीन साल केवल, और उसके उसमें आपको केवल एज ए सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, उसके साथ में दो सब्जेक्ट और भी हैं। और एक दूसरा कोर्स है जिसमें आपको चार साल पढ़ाई पढ़नी है और केवल और केवल वो स्पेसिफिक सब्जेक्ट ही पढ़ना है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किसमें ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं सीखने की। यहाँ पे एक समस्या ये है कि B.F.A की जो फैसिलिटी है वो उतनी ब्रॉड लेवल पे अवेलेबल नहीं है हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में, इसलिए जो B.A drawing and painting ही ज़्यादा पॉपुलर है। और अब ये तो आपकी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटीज़ हैं या जो एफिलिएशंस वाले कॉलेजेस हैं वो देख सकते हैं कि भाई इसको कैसे प्रैक्टिकल लाइफ में लाना है। मेरा पर्सनल अनुभव है कि B.F.A is much better than B.A drawing and painting. जो मुझे बेसिक डिफरेंस लगा वो ये कि B.F.A में जब आप आर्ट्स कॉलेजेस में एडमिशन लेते हैं तो वहाँ पे मेन फोकस होता है मैनुअल काम पे, यानी कि आपके हाथ से painting कैसे बन रही है, स्केचिंग कितनी तगड़ी है और बस सब कुछ आपका मैनुअल, आप कितना अच्छा काम कर सकते हो, इस पे आपका फोकस रहता है। इस पूरी रेस में कहीं ना कहीं B.F.A या B.B.A वालों में जो मैंने एक एक चीज़ नोटिस करी वो ये थी कि जो थ्योरी पोर्शन होता है, कला इतिहास जो होता है, ये उसमें काफ़ी पीछे हो जाते हैं। और मैं मैंने लखनऊ कॉलेज ऑफ आर्ट्स में आठ साल बिताए हैं। मैंने वहाँ से आर्ट मास्टर ट्रेनिंग का डिप्लोमा किया है, B.F.A किया है चार साल का, दो साल का M.F.A किया है। इन आठ सालों में मैंने ऐसे कई लोगों को जानता हूँ जिनका मैनुअल काम बहुत अच्छा है, लेकिन वो सिस्टम में सिर्फ इसलिए नहीं आ पाए क्योंकि थ्योरी की पढ़ाई उन्होंने नहीं पढ़ी।
एक और जो डिफरेंस है आर्ट्स कॉलेजेस में वो ये है कि वहाँ पे वो आपको मेंटली आर्टिस्टिक सेंस दे देते हैं और artistic sense actually self enjoyment में होता है कि painting से उसको क्या आनंद आ रहा है लेने में। और इस सब की रेस में वो क्या होता है कि थोड़ा थोड़ा वो थ्योरी पोर्शन से पीछे हो जाता है और क्योंकि जब आप एग्ज़ाम्स में बैठेंगे, गवर्नमेंट एग्ज़ाम में बैठेंगे, लाइक टीजीटी हो गया, पीजीटी हो गया, हायर एजुकेशन के एग्ज़ाम्स हो गए, नेट का एग्ज़ाम हो गया, तो भाई वहाँ पे तो थ्योरी आएगी। ये एक विडंबना है इस पूरे कोर्स के सिस्टम में कि भाई आपको वहाँ पे पहले थ्योरी पूछी जाएगी। यहाँ पे एडवांटेज है B A drawing and painting को, क्योंकि आप B A drawing and painting करिए, उसके बाद में आप मास्टर्स अगर चाहते हैं तो मास्टर्स कर लीजिए। और इस पूरे तीन साल दो साल में और जो बुक्स हैं ड्राइंग्स की, खासकर हिंदी मीडियम में, वो जिन भी आ, जो भी ऑथर्स हैं उन्होंने लिखी हैं, वो उन कॉलेजेस के डीन्स हैं, एच ओ डीज़ हैं, जहाँ पे बी ए एम ए होता है। और उनका जो कोर्स का सिस्टम है वो मेजॉरिटी ऑफ थ्योरी पोर्शन के ही डिज़ाइनिंग के प्रोसेस में चला हुआ है। तो फिर अगर आपको थ्योरी की अगर आप बात करेंगे तो मैं बोलूँगा कि भाई B A drawing and painting और M A drawing and painting much better, क्योंकि वहाँ पे थ्योरी की काफ़ी ज़्यादा बात होती है, प्रैक्टिसेस होती हैं, जो व्यक्तिगत रूप से मुझे B.F.A. में देखने को नहीं मिली। हाँ, जैसे बी एच यू है, बी एच यू एक बढ़िया अच्छा इंस्टीट्यूट है, वहाँ पे दोनों में आपको चीज़ें मिल जाएंगी देखने के लिए। तो ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, आप इससे अलग सहमति भी रख सकते हैं। तो ये एक बेसिक डिफरेंस हो गया B.A. Painting और B.F.A. या BVA में। अब इससे करियर ऑप्शन क्या हो सकते हैं? तो करियर ऑप्शन भाई बेसिकली आप अगर दो बांटें तो दो पार्ट में हो सकता है। पहला हो सकता है कि आप प्राइवेट सेक्टर में चले जाइए, या दूसरा है आप गवर्नमेंट सेक्टर में चले जाइए। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जाना चाह रहे हो तो जो मैंने अभी तक जाना है या सीखा है, चाहे आप B.F.A. करिए चाहे आप B A drawing and painting करिए, ये इनका जो कोर्स स्ट्रक्चर है, कोर्स का जो स्ट्रक्चर बनाया गया है यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा, वो आपको एक स्पेशलाइजेशन वाली चीज़ नहीं देते हैं। तो अगर आपको इसमें प्राइवेट सेक्टर में जाना है और वहाँ पे कुछ स्पेशलाइजेशन करना है तो आपको सबसे पहले ये चूज़ करना पड़ेगा कि आपकी रुचि किस चीज़ में है, आप क्या करना एक्चुअली चाहते हैं, और उस एरिया में जाने के लिए आपको क्या सीखने की ज़रूरत है, और फिर उस हिसाब से आपको स्पेशलाइजेशन अलग से करना पड़ेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको एनिमेशन में जाना है, कलरिंग इंडस्ट्री में जाना है, तो फिर आपको एनिमेशन सॉफ्टवेयर वगैरह सीखने पड़ेंगे, स्केचिंग वगैरह आपको आनी चाहिए, कलर सेंस आना चाहिए। और इसके कई सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स भी हैं, like NIFT, like F T I, like N I D, और कुछ प्राइवेट सेक्टर जैसे माया हो गया, मैक्स हो गया, ये सब आपको थ्री डी एनिमेशन या थ्री डी मैक्स जो अलग अलग सॉफ्टवेयर्स आते हैं उसकी ट्रेनिंग देते हैं, आप वहाँ पर सीख सकते हैं और प्राइवेट या आपका काम कर सकते हैं और अपना सेटअप कर सकते हैं।
फॉर एग्जांपल एक मैं एक और उदाहरण देता हूँ। मान लीजिए कि आपको कॉमिक इंडस्ट्री में जाना है तो कॉमिक्स इंडस्ट्री एक काफ़ी ब्रॉड और इस्टेब्लिश इंडस्ट्री है, लेकिन इसमें आपको सर्वाइव करने के लिए स्केचिंग आनी बहुत ज़रूरी है, कलरिंग कलरिंग का सेंस आना बहुत ज़रूरी है, फ़ोटोशॉप आना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए आपको ये अलग से कुछ कोर्सेज करने पड़ेंगे। ये आपके ना BA में है अवेलेबल है, ना B.F.A में है। B.F.A में अगर आप bachelor of fine arts commercial design से करना चाहते हैं, कमर्शियल से करना चाहते हैं, तो वहाँ भी इसका एक सिलेबस तो है, लेकिन स्पेशलाइजेशन वाला हिसाब किताब वहाँ भी नहीं है, तो आपको अलग से करना पड़ेगा। अगर आप शू इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं या टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं तो आप निफ्ट वगैरह में जा सकते हैं, मार्केटिंग सीख सकते हैं वहाँ पे, और एन में जाके भी आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छा काम कर सकते हैं। इवन साउथ में पेरियार यूनिवर्सिटी है, वो टेक्सटाइल में काफ़ी अच्छा काम कर रही है, तो आपको वहाँ पे मूव ऑन करना पड़ेगा। अब हम आते हैं इस पूरे ये जो वीडियो है इसका मेन पॉइंट है कि गवर्नमेंट सेक्टर में आप कैसे जाएंगे, वो भी गवर्नमेंट सेक्टर में स्पेशली टीचिंग जॉब्स में। टीचिंग जॉब इस्टेब्लिश है, अच्छा पैसा है और वेल सेटल्ड है। तो अगर आपको जाना है तो उसकी तीन कैटेगरी होती हैं, टीजीटी, पीजीटी और हायर एजुकेशन। टीजीटी में आप क्लास टेंथ तक पढ़ाते हैं, पीजीटी में इलेवन ट्वेल्थ ऐड हो जाता है और हायर एजुकेशन में graduation. तो ये है फ़ायदा इसमें यह है, इस कोर्सेज़ को करने के बाद चाहे आप BA drawing and painting करिए चाहे B.F.A करिए, इसमें बीएड करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपके दो साल बच गए, फिर टेट भी नहीं करना है क्योंकि बीएड मांग ही नहीं रहा है, और सी टेट भी क्वालिफाई करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इस पूरे बवाल से बच जाएंगे और तीन साल का आपने BA कर लिया या चार साल का B.F.A कर लिया, आप टीजीटी की पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं। टीजीटी की जो पोस्ट है आपकी स्टेट लेवल में भी आती है, नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय में भी आती है। नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय में केवल टीजीटी की ही पोस्ट है, वहाँ पीजीटी की पोस्ट नहीं है। आ, मैंने केंद्रीय विद्यालय संगठन में करीब पाँच साल काम किया हुआ है और काफ़ी अच्छा एटमॉस्फेयर है और आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और किसी भी बीएड वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल BA B.F.A करिए या BA करिए, आप एग्ज़ाम दीजिए और हो जाएगा। एक चीज़ जो प्रैक्टिकल मैंने देखी है कि ठीक है, आपको अगर जॉब पाना है तो आपको थ्योरी मजबूत होनी चाहिए, लेकिन जब आप इंटरव्यू में जाएंगे तो इंटरव्यू में आपका जो जज जजिंग होगी वो आपके मैनुअल काम को देख के होगी, तो वहाँ पे आपको मैनुअल काम भी आना चाहिए। तो चाहे आप B A drawing and painting के स्टूडेंट हो, चाहे B.F.A या BVA के हों, आपको एक इक्वल राइट रखना पड़ेगा, थ्योरी में भी रखना पड़ेगा और प्रैक्टिकल में भी रखना पड़ेगा, तभी जाके आप इस लाइन को पूरा क्लियर कर पाओगे। यहाँ भी एक एडवांटेज है थ्योरी वालों की, क्योंकि जो थ्योरी के मार्क्स होते हैं और इंटरव्यू के मार्क्स होते हैं दोनों इक्वल नहीं होते। थ्योरी के मार्क्स थोड़ा ज़्यादा होते हैं और इंटरव्यू के मार्क्स थर्टी या ट्वेंटी ही होते हैं। उसमें भी एक स्पेसिफिक आपको नंबर देना कंपलसरी होता है। तो जब दोनों की कंबाइंड मेरिट बनती है तो जिन लोगों की थ्योरी ज़्यादा अच्छी है उनके सक्सेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, भले वहाँ पे इंटरव्यू आपका उतना अच्छा ना हुआ हो। फिर भी अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आप थ्योरी तो रखिए रखिए, लेकिन मैनुअल काम आपको अच्छा आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 25-30 साल की नौकरी करनी है और आप अगर आप अच्छे होंगे मैनुअल काम में तो बच्चे बच्चों को पढ़ा के अपने निकालेंगे। ये मेरा पर्सनल थॉट है। तो ये हो गया टीजीटी का। पीजीटी के लिए आपको मास्टर ज़रूरी है और मास्टर्स में 55% मिनिमम होने चाहिए। अच्छा, आप में से कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि बीएड कंपलसरी क्यों नहीं है, बीएड क्यों क्यों नहीं है इसके अंदर, या अभी एक वैकेंसी जी जी आई जी आई सी या जी जी आई सी की आई थी एल टी ग्रेड वाली, तो उसमें उन्होंने बीएड मांगा हुआ था। तो एल टी ग्रेड का जो जियो है उसमें बीएड ऐड है और एल टी ग्रेड की वैकेंसी करीब मेरी नॉलेज में तो 10-15 साल के बाद ही आई है। तो अगर आप इसको किनारे रख दें तो यूपी गवर्नमेंट का जो T G T P G T की वैकेंसीज़ हैं उसमें बीएड कंपलसरी नहीं मांगा गया है और अभी भी नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय में बीएड इसमें ऐड नहीं है। तो आप तीन साल और B.F.A. किया तो चार साल के बाद एप्लीकेबल हैं टीजीटी के लिए, और अगर आप मास्टर्स भी आपने कर लिया है तो आप पीजीटी के लिए एप्लीकेबल हैं। मास्टर करने के बाद में आपको नेट का एग्ज़ाम देना है। नेट का एग्ज़ाम यूजीसी के द्वारा कंडक्ट होता है, अभी तो ऑनलाइन होने लगा है, तो आप वो एग्ज़ाम दीजिए, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, और उसके बाद में आपको अगर आपने एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया तो पूरे इंडिया में किसी भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में जहाँ पे BA drawing and painting है या B.F.A. है, वहाँ पे आप पढ़ाने के लिए एप्लीकेबल हैं, आप वहाँ पे पढ़ा सकते हैं। इसके सिस्टम में घुसने के अलग अलग तरीके हैं। यूनिवर्सिटीज़ में अभी भी इंटरव्यू पैनल बनता है, वो आपको इंटरव्यू लेगा, वो आपको रखेगा। और जो जैसे यूपी का है, यूपी का हायर एजुकेशन कमीशन है, ये अपना एग्ज़ाम कराती है और इसमें आपने एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया तो आपका एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर आपकी नियुक्ति हो जाएगी। तो अगर आपने ठीक ठाक पढ़ाई पढ़ी है तो पाँच साल में आप इतना पढ़ लेंगे कि आप नेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई करिए और आप आराम से असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं।
कुल मिला के ये एक सेफ़ जॉब है टीचिंग की और इसमें जो कंपटीशन है, ये बाकी सब्जेक्ट के कंपैरिजन में मेरा व्यक्तिगत विचार है ये कि काफ़ी कम है। और अभी भी इसमें ऐसे लोग जिनका थ्योरी पे भी अच्छा कमांड हो और प्रैक्टिकल काम जिसमें painting बनानी होती है, उसमें कमांड, ऐसे लोग कम हैं। तो अगर आप इन दोनों में आपने अच्छा तालमेल बना लिया तो आप आराम से इसमें जॉब क्रैक कर सकते हैं। तो ये करियर ऑप्शन इसके अंदर है। बाकी कुछ डिपार्टमेंट्स ऐसे भी हैं जहाँ पे आर्टिस्ट की वैकेंसी निकलती है, म्यूज़ियम हो गया, और भी कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं, इवन इंडियन आर्मी हो गई, वहाँ भी एक आर्टिस्ट की वैकेंसी होती है। लेकिन पर्सनली मैं सजेस्ट करूँगा कि ऐसी वैकेंसीज के चक्कर में आप मत पड़िए, क्योंकि बहुत कम निकलती हैं। तो करियर बनाना है, आपने B.F.A किया हुआ है या B A drawing and painting है, तो आप थ्योरी पे ध्यान दीजिए, एग्ज़ाम्स क्वालिफाई करिए और एक लंबा प्लान बना के चलिए कि भाई ठीक है, हमको T G T, P G T, NET, और अगर नेट में आप टॉप पे रहते हैं यानी आप जे आर एफ की स्कॉलरशिप मिलती है, तो तब भी आपके पाँच साल करीब सिक्योर रहते हैं पी एच डी करने के लिए, क्योंकि गवर्नमेंट आपको स्कॉलरशिप दे रही है। और थ्योरी आप लेकिन आपको मजबूत रखनी पड़ेगी, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम इसका होगा तो उसमें थ्योरी पूछी ही जाएगी। ये प्राइमरी हर्डल है जिसको आपको पार करना पड़ेगा। और इसके बाद ही जब आप इंटरव्यू में पहुंचेंगे तो वहाँ पे अपने मैनुअल काम से आप इंटरव्यू पैनल को इम्प्रेस कर सकते हैं और वहाँ पे आप टॉप में आ सकते हैं। तो ये है इस वीडियो का जो मेन मुद्दे थे। अगर कुछ छूट गया है, कोई ऐसा पॉइंट जो मैं भूल गया हूँ, तो आप क्वेरीज में पूछ सकते हैं। और मैं कोशिश करूँगा कि दूसरा वीडियो या बाकी drawing and painting से जो संबंधित दूसरे टॉपिक के वीडियोस हैं मैं जल्दी बनाऊँ, इतना लंबा गैप ना हो। तो तब तक के लिए शुक्रिया, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए।